इनसे मिलिए प्लेलिस्ट में NutanChaturvedi से बात करते हुए आ, मेरा अगला सवाल उनके जन जागृति फाउंडेशन के संदर्भ में और उस अनुभव के बारे में ये है कि अब नौ वर्ष का वक्त गुजर चुका है जो कि आप पर्सनल ग्रूमिंग और ये सिलाई के बारे में उनको तालीम दे रही हैं।
जी। जी जी जी।
अब तक आपका क्या एक्सपीरियंस रहा है, क्या कामयाबी आपको इसमें हासिल हुई है?
जैसे हम उनको ये हुनर स्किल सिखा रहे हैं, एक टैलेंट बच्चों में आता जा रहा है जो कि उन लड़कियों को बहुत कॉन्फिडेंस दे रहा है टू फेस लाइफ्स चैलेंजेस। तो हम उनको आत्मनिर्भर बनाने बनाने की कोशिश कर रहे हैं। कुछ लड़कियां इसको सीख कर अपना उन्होंने सिलाई का एक बुटीक खोल लिया है, जिसकी हमें बहुत खुशी होती है। कुछ लड़कियों को अब हम धीरे धीरे ऐसा कर रहे हैं कि उनको हम जॉब्स भी दिलवा पाएँ। कि तो हमने बहुत सारे एक्सपोर्ट हाउसेस से बात करी है, बुटीक से बातें करी हैं, जहाँ पर भी हम उनको जॉब्स दिलवाने की कोशिश करेंगे। अब तक का सफ़र नौ साल का तो बहुत ही अच्छा रहा है, क्योंकि हमने उनको एक आत्मनिर्भर बनाया है। लड़कियां इतनी ग्रेटफुल रहती हैं, उनकी फैमिली इतनी हमारे लिए ग्रेटफुल रहती है और हमें भी बहुत खुशी होती है कि हम समाज के उत्थान के लिए कुछ काम कर रहे हैं। तो अब हम उनको वोकेशनल वोकेशन भी दिलवाने की कोशिश करेंगे। अभी कुछ कुछ हमने लड़कियों ने कर लिया है और हम उनको बहुत ये भी करते हैं, ऑनर भी करते हैं, अच्छे प्रोग्राम्स करके उनको हम ऑनर करते हैं, अच्छे अच्छे बढ़िया बढ़िया चीफ गेस्ट को बुलाते हैं और उनको बहुत इनकरेज करते हैं।
बहुत अच्छा है ये।
जी।
और इसमें ये ध्यान में रखने की बात है कि जल्दी ही किसी दिन नूतन जी इन बच्चों को जो कि पर्सनल ग्रूमिंग या सिलाई में क्वालिफाइड हैं, एक्सपीरियंस्ड हैं, जिस जानकार हैं, कि उनको कुछ Financial assistance दिलवा करके, कुछ एनकरेज दिल एनकरेजमेंट दिलवा करके, जिससे कि केवल वो जॉब के लिए आश्रित न रहें, वो वास्तव में फाइनेंशियली डिपेंडेंट हो सकें, अपने पैरों पर खड़े हो सकें।
जी।
अगर वो होगा तो संभवतः ज़्यादा कामयाबी मिलेगी। Thank you very मच.
बिल्कुल बिल्कुल, हाँ वो जी।
आपसे बातचीत करके बहुत खुशी हुई और मुझे पूरा इत्मीनान है कि इसका जो वीडियोस का फीडबैक आएगा उससे ये ज़ाहिर हो जाएगा कि इसकी क्या यूटिलिटी, क्या एक्सेप्टेंस और रिएक्शन रहा है।
Thank you.
शुक्रिया।
ठीक है, thank you so much.